नमस्कार साथियों, railway NTPC ग्रेजुएट कैटेगरी के फॉर्म जो है वो ऑनलाइन भरने चालू हो चुके हैं। उसमें क्या-क्या योग्यताएं हैं, किस तरीके का उसका syllabus आता है और आप किस तरीके से इस एग्जाम की तैयारी करें जिससे कि आपका ये एग्जाम निकल जाए। तो आइए एक एक करके सारी डिटेल को देखते हैं। देखिए, फार्म जो है आपका वो 14 तारीख से यानी 14 सितंबर से भरना चालू हो चुका है और फार्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो 13 अक्टूबर रहेगी। और फार्म में जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये की फीस है, जबकि एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीक्राफ्ट के लिए दो सौ पचास रुपये की है। बाकी सभी महिला वर्ग के लिए दो सौ पचास रुपये की फीस है। अगर इसके एज के बारे में बात करें तो देखिए एज किसमें क्या है कि जो मिनिमम एज है वो 18 वर्ष है और मैक्सिमम एज जो है वो 36, 36 साल है। लेकिन इसके साथ साथ कैटेगरी वाइज भी छूट है और साथ में 3 साल का जो कोविड पीरियड है, जब आप इसके डिटेल में अंदर जाएंगे notification में तो वहाँ क्लियर करके दे रखा है 3 साल का इसको छूट दी गई है कोविड की वजह से। अगर हम इनके पोस्ट के बारे में बात करें तो देखिए जो टोटल पद हैं ग्रेजुएट कैटेगरी में, वहाँ पे सबसे पहला जो पद है वो chief commercial cum ticket supervisor का है, जिसके 1736 पद हैं। स्टेशन मास्टर के नौ सौ चौरानवे पद हैं, गुड ट्रेन मैनेजर के 3144 पद हैं। इन तीनों ही पदों के लिए जो योग्यता मांगी गई है वो बैचलर डिग्री, यानी आप किसी भी विषय से स्नातक हो सकते हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके साथ junior account assistant cum typist और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के जो टोटल पद हैं इसमें 1507 पद हैं और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के 732 पद हैं। इसमें ग्रेजुएशन के साथ साथ आपको हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग आनी मस्ट, यानी कंप्यूटर वाली टाइपिंग आनी बहुत ज़रूरी है। तो अब इसमें बाकी जोन दे रखे हैं किस तरीके से कहाँ कहाँ से कितनी विज्ञप्ति निकली है। अब मुख्यतः हम इसके बारे में बात करेंगे syllabus के बारे में, क्योंकि syllabus के बिना आपकी तैयारी अधूरी है। आप किस तरीके से तैयारी करते हैं वो मुद्दा रखता है। देखिए इसमें दो एग्जाम होंगे, सबसे पहले सी बी टी वन और उसके बाद सी बी टी टू। पहला जो एग्जाम होगा वो टाइम पीरियड के अगर हम बारे में बात करें तो 90 मिनट का पेपर होना है टोटल, जिसमें जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन आएंगे, मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चन आएंगे और जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन आएंगे और टोटल जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे 100, यानी 100 क्वेश्चन 90 मिनट में आपको करने होंगे। फिजिकल हैंडीकैप्ड बच्चों के लिए जो है 120 मिनट का टाइम दिया गया है। अब देखिए इसमें आगे क्या रखा है कि जो पहला जो एग्जाम पास करेगा उसी को दूसरा एग्जाम देने का मौका मिलेगा। साथ में निगेटिव मार्किंग जो है वो 1/3 की निगेटिव मार्किंग है, यानी पहले पेपर के बारे में हम बात करें, अभी हम बात कर रहे हैं पहले पेपर के बारे में, तो उसमें 1/3 की निगेटिव मार्किंग है। अब syllabus में क्या क्या है, देखिए मैथ्स में सबसे पहले दे रखा है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम है, डेसिमल है, फ्रैक्शन यानी भिन्न है, एलसीएम एचसीएफ है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन यानी अनुपात समानुपात है, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, elementary algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics.
अब मैं आपको इसके मैथ के बारे में बता दूं, जिस तरीके से ये एग्जाम मैंने निकाला है आप भी उसी तरीके से एग्जाम को निकाल सकते हैं। यहाँ पर फोकस हमें करना है एलिमेंट्री क्वेश्चन पर, यानी जो बेसिक कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन होते हैं वो आपको आने ही चाहिए। बहुत ज़्यादा डेप्थ में क्वेश्चन यहाँ से नहीं पूछा जाएगा प्री एग्जाम के लिए, क्योंकि पहले एग्जाम में जितने बच्चे पोस्ट के हिसाब से जितनी पोस्टें होंगी उसी हिसाब से पंद्रह गुना बच्चे लिए जाएंगे दूसरे एग्जाम के लिए, यानी अभ्यर्थी लिखे लिए जाएंगे। अब देखिए जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, यानी रीजनिंग का जो syllabus है उसमें एनालॉजीज है, कंपटीशन ऑफ नंबर्स है, अल्फाबेटिक सीरीज है, कोडिंग डिकोडिंग है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंस है, रिलेशनशिप्स है, एनालिटिक रीजनिंग है, सिलोलिज्म है, जम्बलिंग है, Venn diagram, puzzle, data sufficiency statement, conclusion statements, course of action, decision making, maps और इंटरप्शन ऑफ ग्राफ्स। ये भी बहुत ही इजी पोर्शन है। आपको जो सबसे ज़्यादा फोकस करना है वो तीसरे वाले पोर्शन पर करना है। किस पर? जनरल अवेयरनेस। देखिए यहाँ पर जो है वर्तमान घटनाएं जो घट रही होती हैं उस खेल से संबंधित होती हैं या जो हमारे समाज में घट रही होती हैं। देखिए international importance, games and sports, arts and culture of India, Indian literature, monument and places, freedom struggle, physical, social and economics, geography of India and worlds, Indian polity and governance, constitution and political system, general science, scientific and technological developments including space and nuclear programme of India. तो इस तरीके से यहाँ पर पूरा syllabus दे रखा है। तो जनरल अवेयरनेस में हमें बहुत ज़्यादा डेप्थ में हिस्ट्री और ज्योग्राफी पढ़ने की जरूरत नहीं है, करंट से संबंधित जो भी मुद्दे होंगे हमें उनको पढ़ना है। ये आपका syllabus है। तीन चीज़ें आ रही हैं आपके प्री एग्जाम में, तीन चीज़ें आ रही हैं, मैथ आ रहा है, रीजनिंग आ रही है और साथ में क्या आ रहा है आपका जनरल अवेयरनेस। जब आप ये वाला एग्जाम दे लेंगे, इसके बाद दूसरा एग्जाम में जब आप शॉर्ट लिस्ट होंगे तो देखिए यहाँ पे क्लियर करके दे रखा है the number of candidate to be short listed in 15 times to community wise vacancies for the post, यानी कम्युनिटी वाइज अगर आप जनरल के हैं, ओबीसी के हैं, उसके हिसाब से जितने पद हैं उसके 15 गुना दूसरे एग्जाम के लिए, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, पहला भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही है और दूसरे एग्जाम के लिए 15 गुना जो है छात्र यानी अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। The exam duration is 120 minutes, यानी फिजिकल हैंडीकैप के लिए 120 मिनट का ही टाइम पीरियड दे रखा है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चनों की संख्या घटा दी और बढ़ा दी गई है। घटाने और बढ़ाने का मतलब यह है कि जनरल अवेयरनेस के यहाँ पर 50 क्वेश्चन आ रहे हैं, मैथमेटिक्स के 35 क्वेश्चन हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 35 क्वेश्चन हैं और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है 120 क्वेश्चन। देखिए टाइम जो है वो 90 मिनट का ही है, क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दी है, 120 मिनट कर दी गई है और नेगेटिव मार्किंग जो है वो जो पहले थी 1/3 की वो ही यहाँ पर रखी गई है। अगर हम इसके syllabus के बारे में बात करें तो syllabus जो इसका प्री का है यानी मैथमेटिक्स का है और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का है, जनरल अवेयरनेस का है, ये तीन चीज़ें ही सेम सीबीटी, सीबीटी वन और सीबीटी टू, यानी पहले पेपर में और दूसरे पेपर में आ रही हैं। अब पहले पेपर का syllabus और दूसरे पेपर का syllabus अगर सेम है तो फिर डिफरेंस क्या है? तो देखिए, पहले पेपर में और दूसरे पेपर में इसकी हार्डनेस में अंतर आ जाएगा। पहला पेपर सेकंड पेपर के मुकाबले इजी आएगा। सेकंड का मतलब जो बच्चे पहला पेपर पास करेंगे उसके कुछ समय बाद वही दूसरा पेपर दे पाएंगे। पहला दूसरा का सेकंड का मतलब ये नहीं हो गया कि आज पहली मीटिंग में दे दिया फिर दूसरी मीटिंग में, यानी जो बच्चे पहला पेपर पास करेंगे उसी को आगे दूसरा पेपर देने के लिए मिलेगा। अब देखिए, इसके आपको तैयारी किस तरीके से करनी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जिस तरीके से ये एग्जाम मैंने निकाला है उसी तरीके से अगर आप ईमानदारी से मेरा कहना मानते हैं तो ये एग्जाम आपका भी निकल जाएगा। इसमें करना क्या होगा आपके लिए कि जैसे मैथ है तो मैथ के आपको जितने ही चैप्टर दे रखे हैं, बहुत ज़्यादा चैप्टर नहीं है, सात आठ चैप्टर हैं, इसमें आपको बेसिक सारे क्वेश्चन आने चाहिए। बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं। जैसे एसएससी सीजीएल का syllabus होता है, वहां पर ऑरली पढ़ने से यानी हल्का फुल्का पढ़ने से काम नहीं चलता। यहाँ पर उस बच्चे का सिलेक्शन होगा जो सबसे ज़्यादा फोकस करेगा जनरल अवेयरनेस पर, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग नॉर्मली जो है हर स्टूडेंट्स कर लेगा, लेकिन जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन अगर आपने ढंग से पढ़ रखे होंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो दूसरी बात यह हो गई। तीसरी बात यह है कि इसमें रीजनिंग में और मैथ में आपको करना क्या है, कोई भी एक बुक लेकर पर डे एक प्रैक्टिस सेट लगाना है, लेकिन अभी नहीं, जब एग्जाम के लिए समय बचेगा एक से डेढ़ महीने का, तब तक आपको ये सारे जो चैप्टर हैं इनका एक एक करके पूरा का पूरा जितने भी टाइप के प्रश्न बनते हैं उनको एक एक बार आप करके देख लेंगे। और करंट अफेयर्स के लिए आप कोई भी एक पत्रिका, कोई भी एक मैगजीन और साथ में एक अखबार डेली का आप इतना पढ़ते रहेंगे तो ये एग्जाम आपके लिए बहुत ईजी बन जाएगा।